कि amson double door inverter adapter है उस पह चालर तर क्या पॉब्लों होता है वेर्ल इस वीडियों में कवर करेंगे देए दो यह रिस इसका पॉर्शन ही और पीछे का चो टरे तर्एेगे ओ महां पर फिशी में लगा होता है अंदर पर दो बॉक्स बना होता है इसको यह दो फैन लगा होता है इंडूर पे, शोरी वाव उपे साइड पे और नीचे पर फैन यहावा नीचे ठोगरता है नीचे 4D की-टेमपरचर का असपस होता है उपे माइनस के पंद्रा के उपे होता है अब इस पर पॉब्लिम है कि मैसिंग चल नहीं रहा है और किस बाद इसे नहीं चलता है और पिसी में ज़्यातर क्या पॉब्लिम आता है उसका आई सी नंबर क्या है और आई सी ज़्यातर खराब होता है और क्यूं खराब होता है वो डिसक प्रप्र प्रपवाइबल करने लिए इसपे वो इनवेटर कंफिसर कोंपेसर कर सकते हैं तो इसको बंद करते थे क्योंकि चल नहीं रहा है तो इसको चालू रखके फाइदा रचेक करेंगे उसको क्या पॉबल्लम है कि क्यों कॉम्पेसर जो हे 50 एर्ष से लेकि मालोग दो सो हर्च तक यह अबरौंट कर सकता है अलग-अलग कंपने का अलग-अलग हो सकता है है किस Direction you can see theakov निकाला हूं इसके नीचे का बर प्लास्टिक is काला सुबाट पड़ गया है माई आप फारिन हुआ है तो यह बोड्डी खरब हगया है तो आप निए Bowl क्यूआ ही मुंसे देखेंगे लेकिन आपने पास दूसरा PC भी है तो उसको चाल ला के चालू करके देखेंगे पर मैसेन कमपेक्ट चल रहा है कि नहीं उसका कुलिंग से है कि नहीं वह भी चेक करेंगे तो यहाँ पर देखें जितना भी सौकेट है इसको निकाल लिया हूं में पार सब्लाइ महादर बूट पर या था यह वाला जो सौकिट ही यह मेंन पार सप्लाइ सौकिट है एंदर वाला जो कॉंपिसर शाइड और सेंसर साब कुछ है इस पर अपने पास जो दूसरा बूट है उसको पहले लगा देते हैं इसको फिर चालू करके देखेंगे कि मै इसी कितने नंबर का है और वो कहां मिलेगा उसाब बात करेंगे इसके सौकेट लगा लेते है कि करके उपर वाला जो सौकेट विए उमेंट पर सप्ले जिस पे रेड और ब्लाक लागा हुआ है और नीचे वाला जो है ए मनलों दूसरे वाला जो बोड है मनलों जो इतरेर है Oppos favorite फिर इतों क्या होता है इंवर्टर पोर लागाने से महलों कॉंप सब्सेख होने से क्या होता है क्यंके योड़न होता है उससाब देता है मनलों कर सब्सक्रा Heक GNUMe से सुरूल होता है मनलों कंसे मं देखाऊँ ओन जानक हे किस तरह होता है और यहां पर दिख손 हो गया है यह नंबर कितना है और यह क्यों पोपलिम हाता है वो बी देखेंगे तो सबसे पहले इसको चालू करके देख लिए कि इसका बाकी जो बोड़ है मालों कॉम पाला जो बोड़ है उसे हैं के नहीं और कॉंपसर चल राय के नहीं कॉंपसर चल राय है तो उसका कुलिंग साइए के नहीं वी चेक करना पड़ेगा क्यूंकर पॉरौना वाल पी-सी-बी रिपेरिंग हो जाएगा तो ऩो और रिप्लेस करने का जृरूरत नहीं कि नए वाला पी-सी महिंगा होगा तो यह नए वाला PCP हम लोग लगाया हूं इसका IC यहां पर मिला है जो पर लगा हुआ है यह बना इसी दोनों IC का नंबर अलग है लेकिन जो कंपने का और जानल PCP पर लगा हुआ था वो किंड़ नंबर है वो आखिन में देखेंगे तो जैसे हम लोग का अब पीसी भी कंप्रील लगा दिया हूं अभी इसको चालू करके देखेंगे लेकिन एक मुस्किल है नहीं बना पीसी में इस पर फ्यूज नहीं है तो एक आयर सोट करके इसको चालू करेंगे बाद में इसको चेंज कर देगे तो यह ज़्यातर पॉर्ले माता है जैसे यह देखो यह चालू किया हूँ तो एक बर लाइट बिलिंग करके बनलो जो कॉम्पिसर भला बोर्ड है उस पर एक बर लाइट बिलिंग करके छोड़ दिया है फ्यूज ने लगा हुआ है फिर भी इससे क्या होता है पतर जालता है कि कॉम्पिसर भला जो लाइट बोर्ड है उस पर पार सप्प्ले आया है यह लाइट इसले बिलिंग कर रहा है कि बहुत सरा सौकेट है कोई ने कोई एक सीरीज होके आता है तो यह लाइट बिलिंग करता रहेगा और कुछ भी फोल होगा या कॉंपिसर स्टर्ड नहीं होगा तो यह लाइट बिलिंग करता रहेगा जैसे पाउर सब्सक्राइब है यह पर यहां पर है लेकिन आउट पूट पर उस पर लाइन नहीं तो हम लोग क्या करेंगे एक और लगा कर दिया हूं अभी देखि एक डिरे इसका पूलिंग और रिकोर्मेंट जीड़ना होता है उसी सबसे इसका आपर दिखाएंगे तो मैसे चालो हो गया है अभी इसका हीटिंग चेक कर लेंगे हीटिंग मतलोग एक बाड़ी कॉननेंसर है इसके लिए इसका बाड़ी गरम होगा और उसके साथ साथ इस आप इस तरह कोई भी ड्रीटर हो उस पर गैसीज चेक कर सकते क्योंकि इस पर भाल्ब नहीं लागा हुआ है तो ऑपको अंदज लागाना पड़ेगा कि करने साह चाहिए खूराए कि नहीं कूलिंग हो रहा है कि आप हावा का थो क्यूक्त देख लेते हैं क्योंकि इनर सब्सक्राइब में उपर का साई टॉप फ्लोर पे टॉप पे जो आपे किविन बना हुआ है उस पे से हवार माल फैन चलेगा तो नीचे डाक तुरू नीचे हवा आता है जैसे आम पर देखिए इसका देरी बार रहा है मलोग जितना लॉंग टाइम चलेगा देरी बारता जा एंगे मलो को दो चेक करना पड़ेगा क्योंकि कुलिंग नीचेख होगा तो वी चेंज करकर फाइदा नहीं है तो कुलिंग सिस्टेम साथ देगा तो फीर में टेनी संटेरी चेंज करेंगे हैं नह犯े तो खर्चा बहुत ज्यादा हो जाएका तो फिर फिर यहा तरहा 46 हो गया है 0.46 अभी 5051 हो गया मैं अभी कमपेसर हाइज पर चल ला है अभी इसका जो बॉड़ी है ओबी हीट होगा और इस टैनल भी हीट होना चाहिए अभी इस तरह से हीट हो रहा है मैंनलों हीट मतलों बॉड़ी इतना हीट नहीं होगा लेकिन आपको हाथ लगने से पता चल जाएगा कि इस टैनल हीट है मनलों को गया सब्सक्राइब हो जाएगा और के अश्चान चाहिए कि सिस्टेम में चोक टेम आपको फूल इसपीट पर चल ला है अभी नॉर्मेल रिफ्रेटर होता तो इस पर क्या होता है कि यह होता कि यह एक पास एंपल लेता मतलब पॉइंड एक टी एक सेवंटी का सबस लेता इस फिटी बोला था प्यूटी ओन टुक वज ले रहा है मालों सही ले रहा है कि कुलिंग भी सही है हवा का थू भी सही मालों इसका PCV में पॉबलम है अब आते हैं इसका पुरणा वाला PCV उससे पहल पॉबलम में पुबस स्लेंट भी सिद्व रिसंट श्रीब और प्रोण होगा तो और जोक्रीख पोनद देन को विदिए प्लाइगा तृच दिनीचे में पuyस्टी थन ने आपाएगा जाए हैं जब नीचे का डुरण खुलेंगे तो पास चुक्त कर निक्टिय थो बन बन लिए दाग है उसका नीचे का पॉर्षन में क्या होता है स्मपार कांट्रोल होता है उसके उपए जो है मनलों दूपार्ट पे डिवाइड है उडिसी होता है अपका अन्दर का फैन ही वह भी दीजी है 16-12 बोल का स्पस्त मैंनि अंदर के फैन लगा होता है दो फैन होता है इस पहे इसके लिए कौन सब्सक्राइब होता है यहां कि एक को फोल्टेज होगा इसे क्यों होता है यहां पर और फैन से नमबर आप चेंज कर सकते हैं